आप देख रहे हैं देश का बटन डिफोर और वक्त हैं खबरों का गुरुवार को रीवा सहर के समान ठाने में मेडिकल कॉलेज की जूनियर डॉक्टर वाउन के मकान मालिक के बीच विवात का मामला प्रकास में आया है मकान मालिक के पच्छ से दो महिलाएं घायल हुई है जिनोंने जूनियर डॉक्टरों पर मारपीट किये जाने का आरोप लगाया है वहीं जूनियर डॉक्टरों ने मकान मालिक वाउन की पत्नी पर गाली गलोज कर परसान किये जाने का आरोप लगाया है दोनों पच्छ ने अ धायर हो गई बताया गया कि स्यामसाय मेडिकल कॉलेज में इंटर के स्टुडेंट डॉक्टर दीपक सर्मा वा डॉक्टर आसी इस्तिवारी उसी मकान पर किराय से रहते हैं जिनसे यह विवाद हुआ है बताया जाता है कि विवाद गाड़ी खड़ी करने कुले कर सुरू हुआ था बताया गया कि डॉक्टर दीपक सर्मा वा दौरा दौरीका नगर में किराय से मकान लिया गया है जहां देर रात दर्जनों मेडिकल स्टुडेंट वहां आते जाते हैं और गाड़ियां उनके दरवाजे पर लगा देते हैं जिससे उनका रास्ता अबुद्ध हो जाता है जाताया गया कि मौना करने पर गाली गलोज करते रहते हैं किसी बात को लेकर यह विवास शुरू हुआ जिनसे चिगित्सक वा उनके साथियों द्वारा महिला पर हामला किया गया है वहीं मेडिकल चात्रों का कहना है कि महिला वह उसके पती द्वारा आय दिन विबाद किया जाता है और हमला उनके द्वारा किया गया है हलाकि घटना में महिला का सिर्फ उठ गया है और उसके गरदनवा कंढ़े में चोटे आई है इसी घटना में कामणा पांडे की नोकरानी भी घायर हुई है फिलाल फुलिस ने दोनों पच्छों की शिकायत पर मामले की जाज शुरू कर दी है एसे ही अल्णा मचा रहे थे तो हम आम वासे निकले तो भाया के लिए मारे और पिर हमारे साथ के तुम भी तो ड्यातर वासी बादर पांडे के बढ़ा किशीश हो लेके विए अब अम भी खाना हुनाते हैं अम को नहीं पता हो सब्सक्राइब की जाबेर्श जाएब इसके झाल झाल झाल